Hello guys, welcome to my YouTube channel. देखिए, साल 2022 साउथ इंडस्ट्री के नाम रहा और 2023 में बॉलीवुड की कुछ गिनी चुनी मूवीज ने अच्छा खासा कलेक्शन किया, जिनमें से गदर टू, ओएमजी टू, जवान, पठान जैसी फिल्में थीं। लेकिन 2024 में इतनी फिल्मों के sequel आ रहे हैं जिन्हें देखकर ajay devgn भी अपनी एक ऐसी मूवी का sequel ला रहे हैं जिसके पहले पार्ट ने शाहरुख खान की जब तक है जान मूवी से क्लैश करके 35 करोड़ के बजट में बनी फिल्म ने 170 करोड़ की कमाई की थी और अब ajay devgn अपनी उसी फिल्म का sequel लाने वाले हैं। तो कौन सी है वो फिल्म और उस फिल्म की स्टार कास्ट क्या होने वाली है और वो फिल्म हमें कब तक देखने को मिलेगी, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। चलिए इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। देखिए, ajay devgn की अपकमिंग फिल्मों का लाइनअप सीक्वल्स से भरा पड़ा है। इन दिनों ajay devgn Singham अगेन की शूटिंग कर रहे हैं। इसके बाद वो रीड 2 पर काम शुरू करेंगे। उसके बाद दे दे प्यार the movie के sequel पर काम चालू होगा। उसके बाद गोलमाल 5 आएगी और इस सब के बीच अब ajay devgn ने सन ऑफ सरदार 2 की भी तैयारी शुरू कर दी है। खबरें हैं कि 2012 में आई इस फिल्म के sequel में सन्नी देओल विलन के रोल में नजर आ सकते हैं। लेकिन जब सन ऑफ सरदार आई थी तब शाहरुख खान की जब तक है जान के साथ क्लैश की वजह से खूब चर्चा में रही। टिकट खिड़की पर मजबूत टक्कर के बावजूद फिल्म ने अच्छी खासी कमाई कर डाली थी। लेकिन ajay devgn की ज्यादातर ब्लॉकबस्टर फिल्में रीमेक ही थीं और सन ऑफ सरदार भी 2010 में आई एस एस राजामौली की फिल्म मर्यादा रमन्ना की हिंदी रीमेक थी। इसलिए तो अजय को ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी क्योंकि उनके पास बनी बनाई कहानी थी और अजय सन ऑफ सरदार को कॉमेडी फिल्म की फ्रेंचाइजी में बदलना चाहते थे, मगर ऐसी कहानी नहीं मिल पा रही थी जो पहली किस्त की क्वालिटी के आसपास पहुंच पाए। बीच में बैटल ऑफ सारागढ़ी के ऊपर सन ऑफ सरदार 2 की कहानी ढालने की प्लानिंग हुई और 2016 में ajay devgn ने बाकायदा ये फिल्म अनाउंस भी कर दी थी। मगर उन्हीं दिनों अक्षय कुमार केसरी फिल्म पर काम कर रहे थे जो कि इसी ऐतिहासिक युद्ध पर आधारित थी, इसलिए ajay devgn को अपना प्लान ड्रॉप करना पड़ा। उसके बाद से ही सन ऑफ सरदार 2 के लिए कहानी की तलाश जारी है जो कि अब जाकर पूरी हुई और अजय ने अपनी टीम के साथ मिलकर एक प्लॉट लॉक कर लिया है और अब इसका स्क्रीन प्ले लिखा जाएगा, फिर फिल्म फ्लोर पर जाएगी। इन चीजों में अगला एकाध साल आराम से जाने वाला है, लेकिन आप टेंशन ना लें क्योंकि सन ऑफ सरदार 2 जरूर आएगी। लेकिन इस बार संजू बाबा की जगह सनी देओल हमें विलन के रोल में नजर आएंगे। तो आपका सन ऑफ सरदार 2 के बारे में क्या कहना है, हमें कमेंट में जरूर बताएं। बाकी और भी ऐसी अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।